नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया की बात। मैं AbhisarSharma, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। और आज तीन मुद्दे कौन से हैं? मुद्दा नंबर एक, Bharat Jodo Yatra में Rahul Gandhi के साथ आई उनकी बहन प्रियंका। अब भाजपा उन्हें सद्दाम हुसैन बता रही है। मुद्दा नंबर दो, चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर करारा प्रहार किया है Supreme Court ने। मगर क्या Supreme Court ऐसा फैसला देगी जिससे बदल जाएगी चुनाव आयोग की शक्ल? और मुद्दा नंबर तीन, भारतीय जनता पार्टी और मीडिया गुजरात के चुनावों में आफ़ताब मुद्दे को क्यों भुना रही है? नफरत का सहारा क्यों? ये तमाम मुद्दे होंगे दोस्तों, मगर सबसे पहले हम रुख करना चाहेंगे Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra का। जी हां, आपके स्क्रीन पर तस्वीर देखिए दोस्तों, प्रधानमंत्री Narendra Modi एक बुजुर्ग महिला से मिल रही हैं। यानी कि कहीं ना कहीं Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra का असर जो है वो पड़ रहा है। यानी कि अब प्रधानमंत्री भी अपनी तरफ से जतलाने की कोशिश कर रहे हैं कि अपनी राजनीति में वो लोगों से मिल रहे हैं। जिस तरह से Rahul Gandhi अपनी Bharat Jodo Yatra के दौरान लोगों से मिल रहे हैं, औरतों से, बुजुर्गों से, मगर हो क्या रहा है, समानांतर तौर पर भाजपा ने उन पर हमले की तमाम हदों को पार कर दिया। नड्डा कहते हैं कि वो अपने बुजुर्गों के पाप धोने के लिए उतरे हैं। हेमंत बिस्व शर्मा उनकी तुलना सद्दाम से करते हैं और न जाने क्या क्या। और ये ना भूलें, प्रियंका भी चार दिन के लिए इस यात्रा में उनके साथ हैं। इस खबर का पंच क्या है, शुरुआत हम करना चाहेंगे भाषा के साथ।
अभिसार, मुझे लगता है कि अब Bharat Jodo Yatra की असली अग्नि परीक्षा है। जिस इलाके में वो प्रवेश की है वहां भाजपा का पूरा आधिपत्य है और सीधे सीधे टकराहट और बौखलाहट साफ दिखाई दे रही है। और शायद यही वजह है कि बिलो द बेल्ट यानी राजनीतिक मर्यादा को ताक पर रखकर हमले तेज हो रहे हैं। कभी किसी महिला, किसी जो साथ चल रही है उनके साथ उनकी फोटो मीडिया में प्रचारित प्रसारित की जाती है और कभी सद्दाम सहित बाकी लोगों के नाम लेकर उन पर दुष्प्रचार तेज हो रहा है। कठिन दौर में प्रवेश कर रही है Bharat Jodo Yatra.
इस मुद्दे पर मेरा पंच है दोस्तों कि अब जाकर हमें पता चलेगा कि भारतीय जनता पार्टी मर्यादा की कितनी जो है सीमाओं को लांघने वाली है, कितना गिर सकती है। और आप देखिएगा आने वाले दिनों में क्या होने वाला है। मीडिया और भाजपा के बीच में जो तालमेल है वो और भी ज्यादा पैना होने वाला है, जिसके जरिए Rahul Gandhi पर हमले किए जाएंगे। जो तमाम मुद्दे उभर कर आ रहे हैं उन्होंने शालीनता की सभी हदों को पार कर दिया है। इस मुद्दे पर उर्मिलेश जी, आपका क्या पंच है?
नहीं देखिए, मैं समझता हूं कि Rahul Gandhi की तुलना सद्दाम हुसैन से करना ये बहुत ही ओछा आ, ओछी ओछी बात है और एक संवैधानिक पद पर बैठे हुए सज्जन ने ये बात की है। तो Election Commission ऑफ इंडिया को फौरन जो कोड ऑफ कंडक्ट है इलेक्शन का, उसके तहत कार्रवाई करनी चाहिए थी, कार्रवाई का नोटिस देना चाहिए था, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं एक एक जोड़ा गया है कोई कलर भी कि किसी धर्म किसी संप्रदाय से जोड़ करके इसको पेश किया जाए, मुझे लगता है वो बहुत ही गलत है।
शुक्रिया आपका उर्मिलेश जी। शुरुआत में Jp nadda के बयान के साथ करना चाहूंगा। Jp nadda साहब एएनआई को इंटरव्यू में कहते हैं कि Rahul Gandhi अपने पूर्वजों का पाप धोने के लिए चल पड़े हैं। भाषा कल्पना भी नहीं की जा सकती कि आप किसी के बाप दादा, किसी के पूर्वज पर इस तरह से हमला बोलें। भाजपा को लगता है कि इस तरह के जो निम्न स्तरीय बयान है उसका एक ऑडियंस है, उसे हजम करने वाले लोग हैं, उसे कंज्यूम करने वाले लोग हैं, इसलिए आप किसी के पूर्वजों पर हमला बोल सकते हैं।
जी
और नड्डा साहब को पता होना चाहिए कि देखिए, अगर आप पूर्वजों की बात करेंगे तो फिर आपके वैचारिक पूर्वजों की भी बात होगी।
जी नहीं, और मुझे तो लगता है कि नड्डा जी भूल जाते हैं। मुझे लगता है कि पूर्वज की बात उन्होंने कही, Rahul Gandhi जो नेहरू ने डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखी है किताब, पता नहीं कितने भक्तगणों ने पढ़ी है, नड्डा जी पन्ने भी पलट पाए हैं कि नहीं। तो हकीकत में डिस्कवरी ऑफ इंडिया को अगर जमीन पर Rahul Gandhi उतार रहे हैं तो इतनी बौखलाहट क्यों नड्डा जी? आपको थोड़ी डिस्कवरी ऑफ इंडिया पढ़ लीजिए, ताकि पूर्वजों के बारे में भी, जिन्हें आप लगातार गालियां देते रहते हैं, आप बताते रहते हैं कि उन्होंने बहुत खराब काम किए, डिस्कवरी ऑफ इंडिया को जमीन पर Bharat Jodo Yatra उतारते दिख रही है।
हम्म।
लेकिन जो बौखलाहट है, क्योंकि उन्होंने जो कोशिश की थी शुरू से लेकर अब तक, और इस समय बौखलाहट नड्डा जी हों या असम के मुख्यमंत्री हों, उन सबकी बौखलाहट बहुत साफ है, क्योंकि नेहरू की डिस्कवरी ऑफ इंडिया जमीन पर उतरते हुए कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा कर रही है और अभी तक लोग तो उसमें जुट रहे हैं, तमाम दुष्प्रचारों के बाद जुट रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए बौखलाहट मुझे लगता है बहुत तगड़ी है। और इसलिए आप देखेंगे अभिसार, गुजरात चुनाव में एक बहुत बड़ा मुद्दा प्रधानमंत्री Narendra Modi हों, अमित शाह जी हों, नड्डा जी हों या फिर उनके प्रिय हिमंत बिस्वा शर्मा हों, लगातार Bharat Jodo Yatra पर Rahul Gandhi पर बिलो द बेल्ट यानी राजनीतिक मर्यादा को तका बताकर हमला कर रहे हैं और एक डिस्क्रेडिट करने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। और सबसे दिलचस्प बात यहां ये उर्मिलेश जी कि भारतीय जनता पार्टी के पास राजनीति करने का एक ही जरिया है, एक ही टूल किट है। अब आपको Rahul Gandhi पर हमला करना है तो आप सद्दाम हुसैन उठाएं। आपने बहुत ही वाजिब बात कही यहां पर, कहीं ना कहीं उसके पीछे जो सोच है वो सद्दाम को धर्म विशेष से जोड़ दो और फिर उसके जरिए आप अपनी राजनीति करो।
तमाम हदों को पार करना। और दिलचस्प बात यह है कि उसी बयान पर बड़े बड़े मीडिया न्यूज चैनल्स जो हैं वो डिबेट भी करना शुरू कर देते हैं कि राहुल में सद्दाम दिखता है। मैं बिल्कुल, और साथ साथ फोटोज चलाए जाने लगते हैं।
फोटो दोनों साथ साथ चलाने लग जाते हैं।
मतलब ये किस तरह का प्रोपेगेंडा है, किस तरह का टूल किट है। अक्सर बीजेपी टूल किट दूसरों के लिए यूज करती है, मगर इनका ये जो टूल किट है वाकई शॉकिंग है, चौंकाने वाला है।
और देखिए सद्दाम हुसैन के बारे में भी ये अजीब बात है कि जो पूरा चश्मा है हमारे मीडिया का वो वही है जो अमेरिकन एजेंसीज ने उनके बारे में प्रोजेक्ट किया था, उनके बारे में पेश किया था।
हम्म
सद्दाम हुसैन, मैं कोई उनका समर्थक या उनके शासन की जो कमियां थीं उनको उसकी अनदेखी मैं नहीं कर रहा हूं, लेकिन जिस वजह से सद्दाम हुसैन और इराक पर हमला किया गया उसमें तो कुछ भी सही नहीं पाया गया।
हम्म हम्म बिल्कुल कुछ भी सही नहीं था उसमें, कोई वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन नहीं, पूरा अमेरिकी प्रोपेगेंडा धराशायी हो गया।
आपने क्या कहा था जो मैं एग्जैक्टली, तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि जो अमेरिकन एजेंसीज ने पूरी दुनिया में, तीसरी दुनिया के मुल्कों का या एशिया, लैटिन अमेरिका या अफ्रीका के मुल्कों में जो लोग उससे असहमत हैं, अमेरिका का विरोध करते हैं, उनके बारे में जो चरित्र एक हनन का एक अभियान चलाता है अमेरिका, अमेरिकी एजेंसियां चलाती हैं, कहीं ना कहीं इंडियन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसमें ये आ, उसका भी चश्मा वही है।
हम्म ठीक है,
और इससे होता क्या है कि हमारे समाज में भी उनकी छवि हमेशा के लिए ख़राब बन जाती है और जिसका दुरुपयोग और जिसको प्रतीकों के तौर पे इस्तेमाल ये लोग करते
हम्म
देखिए
हैं।
बीजेपी कर रही है। मैं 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 एक और चीज, हाँ ठीक है,
बहुत साफ साफ है, इस्लामोफोबिक, इस्लामोफोबिक जो है पूरा का पूरा मीडिया और लोग उसे भुनाने की कोशिश है। अगर साफ साफ शब्दों में कहें कि आप उसे मुसलमान से जोड़कर दुष्प्रचार करने वाले।
ठीक है, वो ठीक है, ठीक है, मगर मैं मैं आपसे कुछ और पूछना चाहता हूं। मैंने देखा आज Priyanka Gandhi के साथ उनके बेटे भी शामिल हुए, उनके बेटे भी कुछ देर के लिए चले। भारतीय जनता पार्टी उस पर भी हमला करने से बाज नहीं आई। गौरव भाटिया जो कि प्रवक्ता हैं, विवादास्पद प्रवक्ता हैं, अनाप शनाप बोलते हैं, उन्होंने ये तक कह दिया कि देखिए ये हैं Congress के भावी अध्यक्ष।
जी।
और मतलब मुझे याद आ रहा है तमिलनाडु के जो IT प्रमुख थे उनके, उन्होंने Rahul Gandhi अपनी भांजी के साथ बैठे हुए थे, उनकी मेहंदी देख रहे थे, उस पर तक अश्लील टिप्पणी।
जी।
मैं ये समझना चाहता हूं क्या भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनने के लिए, प्रवक्ता बनने के लिए क्या इस तरह से अश्लील बयान देना जरूरी हो जाता है?
और देखिए इससे मुझे ये भी लगता है अभिसार कि जितना ये लोग परिवार परिवार की बात करते हैं, संस्कार की बात करते हैं, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर तो ये बिल्कुल संस्कार भूल जाते हैं।
हम्म हम्म
अगर कोई परिवार का व्यक्ति किसी यात्रा में शामिल हो रहा है तो ये तो एक पॉजिटिव चीज है ना कि आप उस यात्रा को आगे बढ़ा रहे हैं, आप संस्कार, अच्छे संस्कार, नफरत के बरक्स प्रेम और मोहब्बत का संस्कार अपने बच्चों में दे रहे हैं।
हम्म
लेकिन परिवार परिवार की दुहाई करने वाली भाजपा कभी भांजी पर, कभी प्रियंका के बेटे पर, मतलब बेटा बेटी दोनों को एक तरह से निशाने पे लिया, और कोशिश वही है कि वही शब्दावली आप पैदा करें ताकि आगे आने के दिनों में आप दूसरे ढंग का डील कर।
हम्म आप एक बहुत अहम बात कह रहे हैं, वही शब्दावली, वही शब्दावली।
उर्मिलेश जी, इससे पता क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि एक जो पूरा, एक पूरी सोच तैयार की गई है जिसके अंतर्गत गांधी परिवार और उनके सदस्यों पर निशाना साधा गया है, और उस सोच के पीछे जो पूरी मेहनत की गई है, जिसकी जमीन मेरे ख्याल से 2000, 2010, 2011 में एक स्वर्गीय वकील जो बाद में मंत्री बने उन्होंने तैयार की थी मीडिया के साथ मिलकर, वही टूल किट चला आ रहा है कि आप कुछ भी अनाप शनाप बोल सकते हैं गांधी परिवार के बारे में, Rahul Gandhi के बारे में, और आप पर कभी कोई सवाल नहीं होगा।
नहीं देखिए, मैं मैं समझता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी या आरएसएस ये अफवाह और इस तरह के र्यूमर मॉन्गरिंग या बिल्ड करना, इमेज इमेज को ख़राब करना, इसके ये बहुत बड़े I mean विशेषज्ञ हैं, इसमें इनका एक्सपर्टाइज है
हम्म हम्म हम्म
पीएचडी
और ये हाँ कह सकते हैं डिलीट डीएससी है जो भी कह लीजिए। <laughs> तो लेकिन लेकिन उसमें प्रॉब्लम यह है कि ये इसलिए कर पाते हैं क्योंकि इनके पास मीडिया है।
हम्म
पिछले कुछ वर्षों से तो मीडिया इनके पास है, और जब ये शासन में नहीं थे तब भी मैं मेरा मानना है कि मीडिया का एक बहुत डोमिनेंट हिस्सा इसी तरह के सोच और रुझान से ग्रस्त था।
हम्म हम्म
और Congress पार्टी में भी बहुत सारे ऐसे लोग थे जो उनको एपीज करते थे, उनको उनको अप्रिसिएट करते थे, उनको पालते और पोसते थे। तो Congress में भी वो एक क्लब ऐसा है, उसको सॉफ्ट हिंदुत्व क्लब कह लीजिए या कंजर्वेटिव्स कह लीजिए या जो भी आप उसको कहें, वो भी उससे कन्वर्ज करते थे। ये हमेशा की तरह, मतलब आप देखिए आज जो हो रहा है, आज ठीक है अभी उनकी यात्रा चल रही है तो उस पर उनका ध्यान है, लेकिन आप देखिएगा केरल से लेकर के तमिलनाडु, कश्मीर से लेकर के और बिहार, जितने राजनेता विपक्ष में हैं सबके खिलाफ इसी तरह के दुष्प्रचार, इसी तरह के अभियान, इसी तरह का नॉनसेंस हमेशा किया।
उर्मिलेश जी, आपने मीडिया की बात की, भाषा मैं देख रहा हूं मीडिया Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra को उसने पूरी तरह से उसका मतलब उसको ब्लैकआउट कर रखा है, मगर जब भी मुद्दा उठाया जाता है सिर्फ नकारात्मक वजह से, तो वो जो टूलकिट है वो साफ तौर पर देखिए, एक तो बॉयकॉट कर दो, ब्लैकआउट कर दो, उठाओ तब जब या तो उसका मजाक उड़ाना हो या उसके बारे में कुछ अनाप शनाप कहना हो।
ब्लैकआउट कर रखा है जी। और जब ऊपर से जब ऊपर से आदेश आ जाए कि अब आपको आज Bharat Jodo Yatra को पीटना है, मुझे तो लगता है जो शब्दावली न्यूज रूम में इस्तेमाल होती है कि हमें आज किसे पीटना है, किस पे टीआरपी हासिल करनी है, क्योंकि ऊपर सुबह आठ बजे सुबह आठ हाँ सुबह आठ बजे से ट्वीट आना शुरू होता है और उसके बाद आप देखिए ग्यारह बजे से पूरे सारे टीवी चैनल्स जो कॉर्पोरेट टीवी चैनल हैं वहां एक ही ढंग की खबरें शुरू हो जाती हैं।
हम्म हाँ हाँ हाँ, आप बिल्कुल वाजिब बात कह रही हैं। ये जो शब्दावली है ना, ये न्यूज रूम में इस्तेमाल होती है।
एक ही ढंग से सद्दाम आ जाएंगे, एक ही ढंग से Rahul Gandhi की फोटो किसी महिला के साथ आ जाएगी, और उसमें कहीं से भी कोई अफसोस तक नहीं।
हम्म हम्म।
और दूसरी बात देखिए, एक खबर, मैं कह रही हूँ इतने दिन तक ये यात्रा चली है, एक खबर जिसमें उन्होंने डिटेल यात्रा दिखाई भाई मोदी जी जाते हैं तो क्या कलर की टोपी पहने हैं, क्या कलर का मुकुट पहने हैं, ये सब हम देखते हैं ना, जाके वहां पर तमाम जो भक्त पत्रकार हैं वो खबरें देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ पर एक भक्त पत्रकार, या तो उनकी हिम्मत नहीं हुई या ऊपर से आदेश नहीं था। तो मुझे लगता है कि बहुत सीधा टूल किट है, बहुत सीधा निर्देश है ऊपर से कि हमें इस खबर को इस तरह से दिखाना है और निगेटिव प्रचार करना है।
हम्म। ठीक है, ठीक है। उर्मिलेश जी, चलिए, भाजपा पर दोष मढ़ना तो बहुत आसान है। मुझे याद है जयराम रमेश ने कहा कि भाई मीडिया Rahul Gandhi की दाढ़ी पे क्यों डिबेट कर रहा है, मीडिया आखिर क्यों हेमंत बिस्वा शर्मा के इस वाहियात बयान का जिक्र कर रहा है जिसमें उन्होंने उनकी तुलना सद्दाम से की। आप जानते हैं, मैंने एक, एक नहीं कई मीडिया न्यूज चैनल्स में देखा, इस पर जब डिबेट हो रहा था तो Congress के प्रवक्ता बैठे हुए थे, ये Priyanka Gandhi के सलाहकार बताने वाले आचार्य प्रमोद कृष्णम वहां बैठे हुए थे, तो Priyanka Gandhi के सलाहकार प्रवक्ता भी नहीं। तो मुझे ये दोहरे मापदंड दिखाई देते हैं। Congress अपने गिरेबान में झांके कि एक तरफ तो आप कहते हैं कि साहब इस पे डिबेट हो रहा है, Rahul Gandhi पे हमला बोल रहा है, अरे आपके प्रवक्ता जो है भूखों की तरह जाके मीडिया के लंगर में जाके बैठ जाते हैं, उसका क्या?
<laughs> बिल्कुल, आपने, आपकी जो खीज है बहुत स्वाभाविक है और वाजिब भी है, लेकिन मैं समझता हूं कि इधर जो Congress पार्टी के, मैं Congress को कवर कर रहा हूं, समझ लीजिए कि 1987-88 से Congress पार्टी को, और मैंने देखा है कि माने स्टेट्स और सेंटर मिलाकर बोल रहा हूं मैं, और मैं ये देख रहा हूं कि Congress पार्टी को बहुत वर्षों के बाद, पहले भी वी एन गाडगिल और तमाम लोग ठीक ठाक प्रवक्ता थे, लेकिन हाल के वर्षों में इतने खराब प्रवक्ता भी Congress पार्टी के रहे हैं कि मैं उसके, उसका बयान नहीं कर सकता।
हम्म। हम्म।
आधे तो बीजेपी में चले गए उनमें।
जी हाँ, लेकिन हाल के दिनों में कुछ बहुत अच्छे प्रवक्ता आए हैं, अभी मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि नहीं, एक, एक, एक सेकंड सर, सर, सर एक सेकंड, एक सेकंड, मैं, मैं नाम केवल लेने की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं ट्रेंड कि इधर अच्छे कुछ प्रवक्ता Congress पार्टी के आए हैं, लेकिन नेता जो Congress पार्टी के हैं वो आप जहां भी देखिए स्टेट्स में, वो या तो आपस में लड़ रहे हैं या कुछ नहीं कर रहे हैं या बीजेपी के हाथ मजबूत कर रहे हैं।
नहीं नहीं, नो डाउट अबाउट that. नहीं, क्यों नहीं नाम लेते? मैं नाम लेता हूं, बिल्कुल नाम लिया जाना चाहिए। हम्म हम्म बिल्कुल।
तो मेरा ये प्रवक्ताओं से मैं उतना दुखी नहीं हूं, प्रवक्ता उनके पास दो तीन लोग बहुत अच्छे आए हैं, उनकी तारीफ की जानी चाहिए, महिमा मंडन करने की कोई जरूरत नहीं है, उनकी तारीफ की जानी चाहिए। लेकिन नेता, अब आप देखिए राजस्थान में, राजस्थान में सरकार उनकी है, बीजेपी का चैलेंज है अगले चुनाव में, लेकिन सचिन पायलट अशोक गहलोत के बीच में क्या चल रहा है आप देखिए।
बिल्कुल। ठीक है, और वो भी, वो भी चुनावों से एक साल पहले।
शशि थरूर, शशि थरूर को केरल में पीसीसी प्रेसिडेंट जो है रोक रहा है काम करने से।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, वो भी चुनावों से ठीक एक साल पहले।
अब आप क्या कीजिएगा?
और अब हम रुख करना चाहेंगे आज के दूसरे मुद्दे का। दूसरा मुद्दा क्या है? Supreme Court में पांच जजों की खंडपीठ के सामने चुनाव आयोग पर चर्चा चल रही है। मुद्दा यह उठाया जा रहा है कि चुनाव आयोग निष्पक्ष नहीं है। Supreme Court ने कई तल्ख टिप्पणियां की, मसलन कि अगर आरोप प्रधानमंत्री पर आ जाए तो क्या आप कोई एक्शन ले सकते हैं, क्या, क्या आप में इतनी हिम्मत है?
आप कठपुतली क्यों बन गए हैं? टीएन सेशन को याद कीजिए। यह भी कहा गया कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति में जो पैनल होगा उसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का दखल हो। अपने आप में बहुत जो है तल्ख टिप्पणियां की गई हैं, मगर फैसला क्या होता उसका हमें इंतजार होगा। इस खबर का पंच क्या है बताइए उर्मिलेश जी।
देखिए, मैं इस बारे में बहुत वर्षों से लिख रहा हूं और बोल रहा हूं और मेरी निश्चित धारणा है कि माननीय Supreme Court को जो डिबेट अब तक भारत में अपोजिशन के बीच में, पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में, एकेडमिया में चलती रही है, खासकर इस मुद्दे पर, उसके तहत जरूर अच्छा कदम उठाना चाहिए। और मेरे हिसाब से एक अच्छा कदम हो सकता है कि भारत के संविधान में आर्टिकल 324 में संशोधन हो और आयुक्तों की, इंक्लूडिंग चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इनकी नियुक्ति की जो प्रक्रिया है उसको बदल दिया जाए। इसमें भारत के प्रधानमंत्री को, कैबिनेट को, मंत्रिपरिषद को केवल सिफारिश करने का अधिकार नहीं होना चाहिए। तीन लोग हों, प्राइम मिनिस्टर, एलओपी, लोकसभा में विपक्ष का नेता और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ये होना चाहिए।
भाषा, आप बताइए क्या है इस खबर का पंच?
मैं मिलॉर्ड से दरख्वास्त करना चाहूंगी कि आपके ऑब्जर्वेशंस बहुत अच्छे हैं मिलॉर्ड, लेकिन अक्सर हमने देखा है कि जब आपके ऑब्जर्वेशंस बहुत तल्ख और सच्चे होते हैं तब आपके फैसले उस तरह के नहीं होते हैं। कम से कम कथनी और करनी में जो फर्क है उसे आप दूर करें। और Election Commission वाला यह मसला इतना वाइड ओपन शट केस है कि इसमें कम से कम पैर रखिए, फैसला दीजिए। कुछ नहीं तो कम से कम फिलहाल के लिए इस पूरी नियुक्ति को रोकिए। देश आपको देख रहा है मिलॉर्ड। अभिसार, आपका क्या पंच है इस पर?
इस खबर पर मेरा पंच यह है कि जब यह पूरी प्रक्रिया अदालत में चल रही थी तब Arun Goel की नियुक्ति चल रही थी चुनाव आयोग में, यानी कि मोदी सरकार पर कोई असर नहीं पड़ता। जो भी फैसला आ जाए, मोदी सरकार ने तमाम जो शालीनता या बेशर्मी कहा जाए उसकी हदों को पार कर दिया। और सबसे शॉकिंग, जिस तरह से चुनाव आयोग की आलोचना हो रही थी, कम से कम मीडिया में प्राइम टाइम डिबेट्स होनी चाहिए थी, पूरी खामोशी। क्यों? क्योंकि इसके जरिए प्रधानमंत्री या ये कहा जाए BJP एम्बैरेस हो सकती है। उर्मिलेश जी, मेरे ख्याल से इसमें एक जगह ऑब्जर्वेशन ये किया गया कि अगर प्रधानमंत्री पर आरोप कोई आए तो क्या आप उस पर कुछ फैस, आप उस पर कोई फैसला दे सकते हैं? मुझे ताज्जुब हुआ, हमारे सामने तो मिसाल अशोक लवासा की है। अशोक लवासा ने 2019 के लोकसभा चुनावों में प्रधानमंत्री Narendra Modi और अमित शाह के चुनाव आचार संहिता के उल्लंघन का मुद्दा उठाया था। उसका खामियाजा उन्हें यह भुगतना पड़ा कि उनके फोन में पेगासस, उनके रिश्तेदारों पर इनकम टैक्स के रेड। तो जो चुनाव आयोग में कुछ करने भी जाना चाहता है तो उसके सामने यह नजीर है कि उसकी यह हाल की जाएगी।
तो साफ तौर पर स्ट्रॉन्ग आर्म टैक्टिक्स दिखाई देते हैं कि अगर कुछ अपनी सोच से करना भी चाहे तो ये उसकी हालत कर दी जाएगी।
इसीलिए अभिसार, जो हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, उनका डेमोक्रेटिक होना, उनका संविधान के प्रति प्रतिबद्ध होना बहुत ज़रूरी है। और Supreme Court ऑफ इंडिया इसमें सबसे बड़ा संरक्षक है इन इंस्टीट्यूशंस का। पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में अगर किसी एक दल का प्रचंड बहुमत आ जाए, कल्पना कीजिए, और वो डिरेल करना चाहे डेमोक्रेसी को, ऐसे में क्या हो सकता है? ऐसे में सिर्फ यही हो सकता है कि पॉलिटिकल जो समाज, जो राजनीतिक समाज है, अदर देन रूलिंग पार्टी, वो खड़ा हो, वो आवाज़ बुलंद करे, और जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज अपने देश की हैं, जिनकी प्रतिबद्धता सरकार से नहीं है, जिनकी प्रतिबद्धता कॉन्स्टिट्यूशन से है, वो खड़ी हो, वो आवाज़ उठाएं।
हम्म, जी। हम्म,
और ऐसा हमने अतीत में देखा है, अतीत में देखा है। इमरजेंसी के पहले अगर आप देखें उस दौर का माहौल ठीक है, आज जो माहौल है उससे भी भयावह है, उससे भी भयावह है।
हम्म,
लेकिन हमने देखा कि उस समय जुडिशरी ने आवाज़ उठाई, जुडिशरी ने ऐसे ऐसे प्रश्नों पर आवाज़ उठाई जिन पर आज सोचना भी मुश्किल है, बिल्कुल मुश्किल है।
हम्म,
तो इसीलिए मेरा मानना है कि Supreme Court ऑफ इंडिया को इस मामले में एक संरक्षक की भूमिका निभानी चाहिए, जो बहुत दुख के साथ मुझे कहना पड़ता है कि ऐसा हाल के वर्षों में नहीं दिखा है, और उसकी वजह से सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा अपने हाथ में निरंकुश, जो, जो, जो निर, उसको, उसकी निरंकुशता को बढ़ावा मिला है सरकार की, बहुत सारे ऐसे इश्यूज पर।
नहीं देखा। हम्म, हम्म, ठीक है।
अगर, अगर हस्तक्षेप कर दिया गया होता तो शायद सरकार को एक झटका लगता।
हम्म, हम आपको बताना चाहेंगे, जिसका जिक्र मैंने कुछ देर पहले किया, कि Arun Goel की जिस तरह से नियुक्ति की जा रही थी, यानी कि जब अदालत में इसी मुद्दे पर बहस हो रही थी तो प्रधानमंत्री Narendra Modi ने उनकी नियुक्ति पर जो है वो स्वीकृति की मोहर लगाई। मतलब इससे पता चलता है कि इस सरकार पर कोई असर नहीं पड़ता है।
जी।
आप चुनाव आयोग को यह भी कह दें, जो कि Supreme Court ने कहा भी, कि भैया आप कठपुतली हैं, याद कीजिए टीएन सेशन के दिनों को, तो आप चाहे उन्हें जो मर्जी कह दें, ना इस सरकार के कान में जू रेंगती है, ना इन पर कोई असर पड़ता है।
हाँ, और इससे मज़ेदार बात यह है अभिसार, शायद इसीलिए हमें ये भी लगता है कि जब Supreme Court ये कहते हैं कि बिजली की गति से आपने काम किया, देखिए जो शब्दावली यूज है, इस्तेमाल की गई है ऑब्जर्वेशन में, उससे साफ है, अगर वही ऑब्जर्वेशन हम और आप यहाँ बैठ के पढ़ लें तो पता चल जाता है कि ये नियुक्ति कितना बड़ा फ्रॉड है।
हाँ, हाँ, हम्म, हम्म,
इतनी आपको अर्जेंसी क्या थी, तीन महीने पहले वीआरएस वाला मामला आया था कि नहीं आया था, कब आ, आपने दाखिल किया, सब कुछ हो रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री से राष्ट्रपति तक पहुंचता है, वहां भी मोहर लगती है, वापस आता है।
हम्म,
यानी एक जो नया भारत, नया भारत मोदी जी ने बनाया है 2014 के बाद, उसका जो नया नॉर्मल है वो यह है कि राजा जो भी चाहता है वह कर लेता है और उसके बाद तमाम एजेंसीज थोड़ा बहुत गाना बाना बजाकर, थोड़ा आक्रोश करके, थोड़े ऑब्जर्वेशन देकर उस पर तकरीबन मुहर लगा देती है, शांति छा जाती है। क्योंकि फैसला, मैं बार बार यही कह रही हूं, सब कुछ सही है, लेकिन हमें Supreme Court से ऑब्जर्वेशन नहीं, हमें Supreme Court से फैसला चाहिए।
हम्म। हम्म।
बहुत बड़े पैमाने पर गलत हुआ है, इस गलत को अगर मिलॉर्ड्स नहीं रोकेंगे तो शायद जो ये अंधी दौड़ है जिसे आप बार बार अभिसार कह रहे हैं कि सब कुछ हो रहा है, सरकार पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो सरकार पे इसलिए फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि उसे पता है कि फैसला अंततः क्या आने वाला है, जैसा हमने पहले भी देखा है, इसी Supreme Court से देखा है।
हम्म। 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 ठीक है।
अब सर, मैं आपके दर्शकों के लिए आ, ये बताना चाहूँगा जो बहुत इंपॉर्टेंट पहलू है कि जब भारत की संविधान सभा में निर्वाचन आयोग पर चर्चा चल रही थी तो आर्टिकल 324 जब फ्रेम किया जा रहा था उस वक्त कुछ लोगों ने सवाल उठाया था और उठाया था कि अगर आप सरकार के हाथ में ही निर्वाचन आयोग को सौंप देते हैं तो क्या होगा।
हम्म।
तो उसमें जो सफाई दी गई थी वो ये दी गई थी कि राष्ट्रपति राष्ट्रपति जो है वो सरकार यानी मंत्रिपरिषद नहीं है, वो एक इंडिपेंडेंट उसका स्वरूप है और वाकई है, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म। हम्म।
इसीलिए हम महामहिम राष्ट्रपति का हमेशा सम्मान करते हैं। लेकिन भारत में स्थितियां आज ये हो गई हैं कि मंत्रिपरिषद जो भी सिफारिश देता है राष्ट्रपति के यहां से कोई पुनर्विचार की जरूरत नहीं महसूस की जाती है, कल्पना नहीं।
उसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं।
और दूसरी बात कि मंत्रिपरिषद भी कई बार तो बैठती ही नहीं है और फैसला सिर्फ माननीय प्रधानमंत्री कर लेते हैं।
हम्म।
नोटबंदी से लेकर नोटबंदी नोटबंदी से लेकर अनेक ऐसे मामले उठाए जा सकते हैं।
इस देश में नोटबंदी हो जाती है।
अब देखिए आप Election Commission, Election Commission की आर्टिकल 324 का ऑब्ली सेक्शन 2 क्या कहता है?
हम्म।
सेक्शन 2 कहता है कि भारत के निर्वाचन आयोग में आयुक्तों का चयन केंद्रीय मंत्रिपरिषद करेगी, चयन की सिफारिश केंद्रीय मंत्रिपरिषद करेगा और राष्ट्रपति उसको उद्घोषित करेंगे या फैसला लेंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन होता क्या है प्रैक्टिकली कि केवल प्रधानमंत्री के हाथ में यह फैसला होता है प्रैक्टिकली। अब मेरा यह कहना है कि जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, जहां हमारे समय जब हम पढ़ते थे तो 1200 लोग थे, आजकल हो सकता है ढाई तीन हजार लोग हों, मैं नहीं जानता उनकी संख्या।
ठीक है। हम्म।
वहां भी जो स्टूडेंट्स यूनियन का इलेक्शन होता है उसके लिए जीबीएम बैठती है और कमिश्नर चुने जाते हैं।
चलिए। चलिए, ठीक है, ठीक है।
और भारत के देश, भारत जैसे बड़े देश का निर्वाचन आयोग सिर्फ एक आदमी तय कर लेता है और किसी को कोई उसमें नहीं।
हम्म। ठीक है, बिल्कुल। हम ये ना भूलें कि पिछले आठ सालों से किसी भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपने छह साल पूरे नहीं किए। टीएन सेशन का जिक्र किया, हम ये ना भूलें टीएन सेशन 1990 से 1996 के बीच में election commission, chief election commissioner थे। यहां तो इस तरह से हालात पैदा किए जाते हैं कि भाई किसी ऐसे सीईसी को लाया ही ना जाए जो छह साल पूरे करे, जो अपना अपनी छाप छोड़ जाए। यह भी एक पहलू है इस मुद्दे का। तो चलिए अब हम रुख करते हैं अपने तीसरे मुद्दे का।
श्रद्धा, हम सब जानते हैं किस बेरहमी से एक लड़की को मौत के घाट उतार दिया जाता है। आरोपी है आफताब। अब बिल्कुल उसी तरह के कई मामले और पिछले कुछ दिनों में आ गए और ऐसे कई मामले सामने उभर कर आए जिसमें एक परिवार, जिसमें पति पत्नी दोनों हिंदू हैं, परिवार जो है पति को उसी अंदाज में मार रहा है या पति ने अपनी पत्नी को उसी अंदाज में मारा जिस तरह का जिक्र जो है आफताब और श्रद्धा प्रकरण में। मगर मीडिया उसे किस तरह से चला रहा है, पूरा सांप्रदायिकरण, और अब गुजरात के चुनावों में इसका जिक्र हो रहा है। शर्मनाक बात है। क्या इस खबर का पंच? भाषा आपसे शुरू करते हैं।
देखिए अभिसार, इसमें बहुत साफ है, यह नफरत, नफरत और नफरत का खेल है जो भाजपा पूरी तरह से गुजरात में चला रही, क्योंकि जमीन पर संकट में फंसी हुई भाजपा है और इसमें आग में घी डालने का काम मीडिया कर रही है। लगातार एक ही ढंग से खबरें दिखा रही है। लोग भूल जा रहे हैं अंकिता भंडारी सहित तमाम मामलों को। मैं यहाँ दर्शकों को याद दिलाना चाहूंगी, अंकिता भंडारी भी एक लड़की थी, हिंदू लड़की थी, जिसे भाजपा के नेता के जो पुत्र हैं उनके यहाँ पर किस तरह से उनकी निर्मम हत्या हुई, यह सब गायब है, क्योंकि मकसद नफरत फैलाना है। मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाना बीजेपी का एजेंडा, सबसे बड़ा एजेंडा गुजरात में है। अभिसार, क्या है इसमें आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है भाषा कि समाज को सोचना पड़ेगा कि वो लोग इस नफरत में अपने कब तक दफन होने देंगे। हेमंत बिस्व शर्मा कहते हैं कि जब तक मोदी जी जैसे प्रधानमंत्री हैं तब तक आफताब जैसे लोग नहीं होंगे। अरे मोदी जी के रहते हुए इतनी वीभत्स मिसालें सामने आई हैं महिलाओं पर अत्याचार को लेकर, उस पर आप क्या कहना चाहते हैं? उर्मिलेश जी, इस मुद्दे पर क्या है आपका पंच?
देखिए, मैं समझता हूं कि ये श्रद्धा और आफताब का जो मसला है, जिस तरह से इसको मीडिया में पेश किया गया, मेन स्ट्रीम मीडिया में, और किया जा रहा है, इसका पूरा का पूरा जो एक मोटिव है उसमें ये नहीं लगता है कि इसको किसी भी तरह से न्यूज़ के रूप में पेश किया जा रहा है, बल्कि सांप्रदायिकता और एक तरह का राजनीतिकीकरण इसका किया जा रहा है। और गुजरात के इलेक्शन के मद्देनज़र मैं समझता हूं कि ये ज़्यादा केंद्रित होकर सामने आया है, क्योंकि मैं अभी कल देख रहा था टेलीविज़न चैनलों पर जो गुजरात यहाँ से गए हैं वो भी इसी को पेश कर रहे हैं। वहाँ ऐसा लगता है कि जैसे इसके अलावा उनके पास कोई खबर ना हो।
जी, मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं और यह सवाल इस देश की जनता से है, गुजरात की जनता से है कि आपको इस बात का अंदाजा है कि आपके जो सत्ताधारी हैं वो आपको इंसान नहीं समझते हैं। यानी कि आफताब के मुद्दे को उठाया जाता है यह कह के कि जब तक मोदी जी पीएम बने रहेंगे आफताब जैसे लोग नहीं होंगे। अरे उनके रहते ये हुआ, बिल्किस बानो के गुनाहगारों को रिहा कर दिया जाता है, समाज के कान में जू नहीं रेंगती। और ये ना भूलें, नरोदा पाटिया में जो आरोपी नहीं गुनाहगार, उसकी बेटी को टिकट दिया जाता है। यह करारा तमाचा है सभ्य समाज के मुंह पर, और समाज के कान में कोई जू नहीं रेंगती। समाज इस नफरत में खुद को सराबोर होकर गुम कर देना चाहता है।
जी, और देखिए क्या विडंबना है अभिसार, मोरबी पुल हादसा हुआ जिसमें गुजरात के लोग मारे गए, बाहर के लोग नहीं, गुजरात में हुआ और वहां पर विकास का जो पूरा ढोल है वह फट गया।
हम्म।
उससे पता चला कितने बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार चल रहा है गुजरात में, उस पर चर्चा नहीं होती और पूरा टूल किट आ जाता है कि हिंदू मुसलमान करना है, और उसमें सबसे बड़ा चेहरा आफताब है, क्योंकि सबको बहुत सूट करता है कि आप दिखाएं कि ऐसा हो जाएगा।
हम्म।
उससे पहले हमने देखा है गरबा को कैसे करते थे, तमाम हर मसले पर गुजरात में भी मुसलमानों के खिलाफ नफरत, और तो और किसी भी मेधा पाटकर पर नफरत, मतलब नफरत फैलाने का जो एजेंडा है, इस ये पूरा चुनाव अपने आप में बहुत यूनिक है।
हाँ। हम्म।
मैं पिछले चुनाव में भी गुजरात में थी, वहां सी प्लेन उड़ा उड़ा रहे थे मोदी जी।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी कुछ दिन बाकी हैं, क्या उड़ाएंगे पता नहीं, लेकिन अभी तो उनके नेतृत्व में पूरी भाजपा की टीम सिर्फ नफरत का प्लेन उड़ा रही है और उस आधार पे मुसलमानों को दानव जैसा पेश करके, मारने काटने वाला पेश करके हिंदू वोटों का ध्रुवीकरण करना, उनको अपने पास ले जाना, इसकी साजिश बड़े पैमाने पर रची जा रही है।
हम्म। जी। हम्म।
और ये पूरा टूल किट है जिसमें मीडिया आगे बढ़ते बढ़ के प्ले कर रहा है, खेल रहा है।
ठीक है। उर्मिलेश जी, उर्मिलेश जी, मीडिया को तो हेमंत बिस्व शर्मा से पलट के सवाल ये पूछना चाहिए ना, जो हम बोल रहे हैं कि भाई अगर आपको लगता है कि मोदी जी के रहने से आफताब जैसे राक्षसों का वजूद खत्म हो गया है, तो हमारे सामने ढेरों मिसालें हैं। हमारे सामने हाथरस की मिसाल है जहां पूरा प्रशासन उस गुड़िया और उसके परिवार के खिलाफ हो गया। हमारे सामने उन्नाव है जहां एक विधायक ने एक पूरे परिवार को बर्बाद कर दिया। हमारे सामने ढेरों मिसालें हैं उन सांसदों की जो मासूम बिलो एज लड़कियों के साथ को एक्सप्लॉइट कर रहे थे। हमारे सामने बलात्कारी राम रहीम की मिसाल है जिसका महिमा मंडन बीजेपी कर रही थी। तो कायदे से मीडिया को इस पर डिबेट करना चाहिए था, मगर गुजरात पहुंचकर पूरा जहर फैलाना, उस पर डिबेट्स हो रहे थे।
भाई देखो <clears throat> अभिसार, मैं समझता हूं कि ये एक बहुत आम बात है कि क्रिमिनल किसी भी बिरादरी का हो सकता है, किसी भी धर्म का अनुयायी हो सकता है, कोई आफताब हो सकता है, कोई अंकिता के हत्यारे हो सकते हैं।
हम्म। पुलकित आर्या नाम लिया जाए, पुलकित आर्या बीजेपी के नेता का बेटा।
हाँ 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 पुलकित आर्या, मैं नाम, मैं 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 ऐसे लोगों का नाम भी ज़्यादा याद नहीं रख पाता।
और अभी यादव जिन्होंने
ना।
हाँ हाँ भी ये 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 मेरठ का, मैं उत्तर प्रदेश में जो और अपने पिता पिता जो है पुत्री को मार डालता है क्योंकि वो उस लव मैरिज कर रही है
उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में जो घटना हुई है,
हम्म।
प्रेम विवाह। मैं तो समझता हूँ कि विवाह का मतलब ही है, होना चाहिए पूरी दुनिया में है कि लव के साथ मैरिज हो, लेकिन अपने यहाँ तो उल्टा उल्टा चलता है।
हम्म। ठीक है।
तो मैं समझता हूँ कि ये जो चीज़ें हो रही हैं उसमें मीडिया का बहुत बड़ा रोल है, मेन स्ट्रीम मीडिया का। ठीक है कि जो सियासी दल हैं और जो सामाजिक दल हैं, जिस तरह से उनको इंटरवीन करना चाहिए अपने समाज में, इस इन चीज़ों को फाइट। और ये केवल राजनीति का मसला नहीं है, ये समाज का मसला है। आप कैसा समाज बना रहे हैं आप बताइए।
हम्म।
आफ़ताब और श्रद्धा के मसले को आप एक क्राइम की घटना के तौर पे न लेकर चुनाव जीतने का एक हथकंडे के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं, ये कोई साधारण बात है?
समाज और राजनीति का मानसिक दिवालिया पतन
दिवालियापन,
मतलब विकृत मान विकृत मानसिकता है,
जो है ये इससे पता चलता है, दिवालियापन पता चलता है।
विकृत मानसिकता।
विकृत मानसिकता, क्योंकि देखिए सिर्फ यही नहीं है, वहां पाकिस्तान फिर आ गया है। अब आप देखिए गुजरात चुनाव में कमबख्त मैं तो थक गई हूं सोच सोच के, हर बार पाकिस्तान कूद जाता है।
हाँ।
पिछली बार था कि यहां पर अगर भाजपा आएगी तो वहां पर जश्न मनेगा, फिर वही सारे भाषण हमें सामने आ रहे हैं। सारे जो चुने हुए प्रतिनिधि रहे हैं अभी तक, वे बोल रहे हैं कि यहाँ पर भा, भाजपा का जीतना इसलिए जरूरी है क्योंकि पाकिस्तान खुश हो जाएगा। तो एक तरफ पाकिस्तान है, एक तरफ आफ़ताब है, यानी सारे हिंदू वोट तुम हमारे पास आ जाओ, हमें जिता दो, मोरबी की बात ना करो, विकास की
ठीक है। हम्म।
और
बात ना करो, नौकरी की बात ना
बहुत संक्षिप्त, बहुत
और
करो और
संक्षिप्त में,
और
ड्रग्स की बात ना करो,
बहुत संक्षिप्त में।
और देखिए देखिए जो चीज़ों को इतना ट्रिवियलाइज किया जाता है। अब जैसे उदाहरण के तौर पे हमारे माननीय प्रधानमंत्री के बारे में जैसे पहले एक आया कि उनको एक चुनाव में मौत का सौदागर कह दिया, तो उस पर खींचा गया पूरे के पूरे चुनाव को।
हम्म। हम्म।
ऐसा लगा कि प्रधानमंत्री जी का या मुख्यमंत्री जो उस समय थे गुजरात के, आ, उनका बहुत अपमान हो गया। भाई ठीक है, लेकिन कितना खींचेंगे आप एक ही शब्द को, एक ही जुमले को, और इसके लिए पूरे के पूरे विपक्ष को आप एक एक अपराधी के तौर पे पेश करेंगे।
हम्म। हम्म।
फिर नीच शब्द आ गया, फिर इसके बाद इस बार औकात शब्द आ गया, औकात।
हम्म। ठीक है,
अब इन सभी शब्दों को जिस तरह से आ, अपने प्रति दया पैदा करना, सहानुभूति पैदा करना, समर्थन पैदा करना, ये मुझे लगता है कि ऐसा
ठीक है। जी
और दूसरे के प्रति
चुनाव,
हाँ, हम ये ना भूलें, हम ये ना भूलें कि
नफरत।
नहीं नहीं भाई, हेल्थ का सवाल क्यों नहीं खड़ा होगा, आप शिक्षा का सवाल क्यों नहीं खड़ा होगा, विकास का सवाल क्यों नहीं खड़ा होगा, क्यों यही सवाल केवल खड़े होते हैं?
प्रधानमंत्री, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, हम बिल्कुल ये ना भूलें कि प्रधानमंत्री, हमारे पूजनीय प्रधानमंत्री वो प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने ये कहा था कि मुझे रोज दो से तीन किलो गालियां पड़ती हैं।
<laughs>
मैं यही तो समझ नहीं पाता हूं, इतना ज्यादा प्रोसिक्यूशन कॉम्प्लेक्स, पीड़ित खुद को बताना, ये कब तक चलेगा मैं समझना चाहता हूं। क्योंकि अगर कोई व्यक्ति अपने आप को यह बताता है कि मेरी राजनीति छप्पन इंची सीने वाली राजनीति है, तो फिर ये जो पीड़ित का पहलू है ये क्यों आ जाता है, ये बात हजम में नहीं होती। तो बहुत बहुत शुक्रिया भाषा आपका और उर्मिलेश जी आपका। इंडिया की बात में बस इतना ही। AbhisarSharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।